नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका कैरियर प्लस चैनल में। आज की सुबह की खबरें देख लेते हैं। इसमें लिखा हुआ है, इसमें जो है टेट पास बीएड डिग्री धारकों का जो है प्रमाण पत्र देने पर रोक। आपने देखा होगा कि इनको जो सर्टिफिकेट मिलने वाला था यूपी टेट का, उस पर हाई कोर्ट ने रोक लगा दी गई है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने यूपी टेट पास जो है बीएड धारकों को जो है प्रमाण पत्र जारी करने में रोक लगा दी गई है, क्योंकि आपने देखा होगा बीएड वाले जो होते हैं वो केवल इंटर कॉलेज में पात्र होते हैं और जितने भी नवोदय केंद्रीय विद्यालय में बीएड वाले पात्र होते हैं, पर ये जो प्राइमरी लेवल पात्र नहीं होते हैं, इसलिए इन पर अभी जो है इनके सर्टिफिकेट पर रोक लगा दी गई है। एक खुशखबरी आ रही है, देख लीजिए यहाँ पे जो है रोडवेज में संविदा पर की जाएगी चालकों की भर्ती, संविदा पर होगी। मैंने आपसे बोला कि अब जितनी भर्तियाँ होंगी, चाहे रोडवेज में हो या शिक्षा विभाग में हो, आउटसोर्सिंग के माध्यम से होंगी, साफ साफ आप पढ़ सकते हैं, लिखा हुआ है इसमें जो है कि रोडवेज में संविदा पर की जाएंगी चालकों की भर्ती। यहाँ पर भी लिखा हुआ देख लीजिए, यहाँ पे जो है पिछले दो वर्षों से ज़्यादा वक्त से रुकी हुई रोडवेज में संविदा चालकों की भर्ती जो है वो शुरू हो गई है। और इसमें जो है रोडवेज के प्रयागराज में तो इसमें विज्ञापन जारी करने के लिए उन्होंने आदेश भी कर दिया है। और यहाँ पे देख लीजिएगा लिखा हुआ है यहाँ पर जो है कि रोडवेज के प्रयागराज रीजन द्वारा जो है अपने सभी आठ डिपो में संविदा पर चालकों की भर्ती के लिए आवेदन मांगे गए हैं। और इस दौरान जो है चौवन जो है, इसके बाद चौवन चालकों की भर्ती जो है वो इसमें प्रयागराज रीजन में होगी, प्रयागराज इसमें जो है रीजन में होगी। अब देख लेते हैं यदि आप बेरोजगार हैं तो इसमें जो है पंचायत सहायक सहायकों के जो है रिक्त पदों पर सत्ताईस सौ तिरासी पदों पर भर्ती होगी। देखो लिखा लिखा हुआ इसमें जो है नौकरी और कैरियर के अच्छे अवसर मिलने और महज छः हज़ार रुपये महीना की मेहनत आज की है वजह से ग्रामीण इसमें इलाकों में प्रतिभावान युवाओं को जो है ग्राम पंचायत सहायकों की जो है नौकरी रास नहीं आ रही है। मतलब क्या, उनको जो है चालीस हज़ार रुपये की नौकरी चाहिए, उनको छः हज़ार रुपये की नौकरी नहीं करनी, तो इसलिए इन्होंने छोड़ दी गई है, क्योंकि आपको पता है छः हज़ार रुपये में फ़िलहाल कुछ नहीं होता है। तो यहाँ पे देख लेते हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है इसमें जो है कि अब जो है अब तक जो है चार हज़ार जो है चार हज़ार लोगों ने जो है अब तक नौकरी छोड़ दी गई है। तो यहाँ पे देख लेते हैं नौकरी क्यों छोड़ दी गई है, आप समझ सकते हैं कि छः हज़ार रुपये में कौन नौकरी करेगा। तो यहाँ पे लिखा हुआ है इसमें जो अब चार हज़ार से अधिक जो है ग्राम पंचायत सहायकों की नौकरी छोड़ गई है। और फिलहाल जो इसमें नौ मई तक जिले में संकलित हुई सूचना के आधार पर सत्ताईस सौ तिरासी पदों को सहायक सहायक जो रिक्त पद हैं भरने के लिए फिर से नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होगी। मतलब क्या है, सहायक के जो हैं ये जो पंचायत सहायक के जो पद हैं ये दोबारा भरे जाएंगे। और इसमें जो वेबसाइट मैं आपको बता दूंगा अभी, उसके द्वारा आप देख सकते हैं कहाँ कितने पद खाली हैं, किस ज़िले के अंतर्गत जो है। और पीलीभीत में भी ग्राम पंचायत के रिक्त पद खाली हैं। इसके बाद जो है नाइन्टी थ्री जो है ग्राम पंचायत सहायकों के जो है पद खाली पीलीभीत में। इसके अलावा जो एट्टी सेवन बिजनौर में है, एट्टी फोर बहराइच में है, इसके बाद संत कबीर नगर में इतने हैं, अलीगढ़ में साठ हैं, अम्बेडकर में छप्पन हैं, बुलंदशहर में छिहत्तर हैं और लखनऊ में बत्तीस पद है। वेबसाइट पर अन्य जिलों की रिक्तों की ब्यौरा भी आप उपलब्ध करा सकते हैं, उपलब्ध है, आप वेबसाइट पर जाके देख सकते हैं। इसकी मैं आपको वेबसाइट बता रहा हूँ। अगर आप बेरोजगार हैं और नौकरी की चाह रखते हैं तो प्लीज़ अपने गांव में आप ये फार्म भर दीजिएगा, आपको छः हज़ार रुपये महीना मिलेगा बैठे बिठाए, और काम कुछ नहीं है, आप भी जानते हैं। और यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे लिखा हुआ है इसमें भर्ती के लिए जो है वो नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और इसमें जो है 9 मई 2022 को जारी करने के अनुसार जो है सत्ताईस सौ तिरासी पदों पर जो है योग्य उम्मीदवार के लिए आमंत्रित किए गए जाने हैं। और इसकी ऑफिशियल वेबसाइट आपको ये दे रखी है। इसमें आप जो है अपने गांव का, अपने जो शहर का देख सकते हैं कि पंचायत विभाग में कितनी वैकेंसी खाली है, ये आपकी ऑफिशियल वेबसाइट दे रखी है। ऑफिशियल वेबसाइट आप डिस्ट्रिक्ट का नाम डालिएगा और कहाँ पर कितने पद खाली हैं वो आपको इसमें शो कर जाएगा। अब बात करते हैं सांख्यिकी अधिकारी व चालक पद पर जो है भर्ती हेतु 22 को, इसमें मैंने आपको कल एक वीडियो बनाया था, उसमें लिखा, इसमें आपको मैंने बताया था कि उत्तर प्रदेश के अंदर जो है अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने जो है सांख्यिकी सहायक सांख्यिकी अधिकारी का रिजल्ट तो जारी कर दिया गया, पर इसके अंतर्गत जो है इन्होंने इन्होंने प्रैक्टिकल की डेट 22 तारीख रखी गई है। 22 मई को जो है संडे के दिन इन्होंने वो रखा गया है। अब बात करते हैं जो है एपीओ भर्ती के लिए प्रारंभिक परीक्षा 10 जुलाई को होगी और साथ में जो है चवालीस पदों पर जो है भर्ती के लिए यूपीएससी ने घोषित कर दी तारीख। इसमें जो है तारीख भी घोषित कर दी गई है दस, इसमें जो है दस जुलाई को। अब बात करते हैं जो है इसके अंतर्गत राज्य कृषि सेवा के जो है पाँच पदों पर इंटरव्यू 19 को, इसमें लिखा हुआ है, इसमें जो है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने जो है समृद्ध राज्य कृषि सेवा के अंतर्गत जो 2020 के तहत जो है जिला उद्यान अधिकारी की ग्रेड टू का जो इंटरव्यू होगा वो आप देख लीजिए, स्वयं लिखा हुआ है इसमें 19 को होगा। अब बात करते हैं अशासकीय जो कॉलेज होते हैं सहायता प्राप्त, मतलब कि एडिट कॉलेज में जो है अब अशासकीय विद्यालयों में कंप्यूटर शिक्षा की होगी अनिवार्य। जब कंप्यूटर शिक्षा अनिवार्य कर दी गई तो सरकार ने चपरासी भर्ती के लिए भी सरकार ने बोला था और ग्रुप डी के लिए कम से कम बीस हज़ार पदों पर भर्ती के लिए इन्होंने आदेश करा था और नई शिक्षा नीति के तहत ये शुरू होगी। और साथ में जो है क्लर्क भर्ती के लिए उन्होंने बोला यूपी ट्रिपल एस सी में जो है जिसके पैट में पचास परसेंटाइल हैं वही इसमें आवेदन कर सकते हैं, सीधी भर्ती होगी है, कोई एग्जाम नहीं होगा। तो यहाँ पे देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। यहाँ पे देख लीजिए लिखा हुआ है इसमें नई शिक्षा नीति 2020 के तहत जो है वो अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में कंप्यूटर शिक्षा अनिवार्य कर दी जाएगी और इसके लिए माध्यमिक शिक्षा निदेशालय ने अभी से पदों के सृजन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। और इसके अंतर्गत जो है यहाँ पे देख लेते हैं कंप्यूटर विषय हाई स्कूल में इंटर में होगा तो इसके बाद कंप्यूटर शिक्षकों की भर्ती शीघ्र की जाएगी। अगली खबर की ओर बढ़ते हैं। आगे जो है इसमें लिखा हुआ असिस्टेंट प्रोफेसर के चौरासी चयनितों को मिले जो हैं ज्वाइनिंग लेटर जो इसमें भी मिल चुके हैं। यहाँ पे देख लेते हैं इसमें जो है उच्च शिक्षा निदेशालय ने जारी किया ऑनलाइन काउंसलिंग का रिजल्ट और 10 विषयों के चयनित अभ्यर्थी को नियुक्ति पत्र भी दे दिया गया है। इसमें इसमें देखो लिखा हुआ है इसमें शिक्षा निदेशक कार्यालय के सत्यापन कराती हैं अभ्यर्थी महिलाएं, ये अभ्यर्थी महिलाएं हैं, इनका उसमें चयन हो चुका असिस्टेंट प्रोफेसर में।
अब बात करते हैं जो है इसमें दो विषयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के 248 पदों पर जो है अंतिम चयन इन्होंने परिणाम घोषित कर दिया गया है। समाजशास्त्र और रसायन विज्ञान जो है आपका रसायन विज्ञान विषय का अंतिम चयन परिणाम घोषित कर दिया गया है। अगर आप टेंथ क्लास पास हैं तो आप एसएससी के लिए आप फॉर्म भर सकते हैं। दो हज़ार पैंसठ वैकेंसियाँ हैं। एसएससी जो है सिलेक्शन पोस्ट के अंतर्गत फेज़ टू का जो है वो, वो नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। अब बात करते हैं जो इसके अंतर्गत जो है इसके बाद चालीस पैंतालीस में एज होनी चाहिए, मतलब कि अठारह से एज लिमिट। और इसमें आप देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है इसमें जो है उम्मीदवार ने जो है मान्यता प्राप्त बोर्ड से दसवीं कक्षा जो है वो उत्तीर्ण कर दी। अगर आपने टेंथ क्लास पास कर लिया है तो आप इसके अंदर जो है एलिजिबल हैं, आप इसके अंदर फॉर्म भर सकते हैं। देखो यहाँ पर भी आप पढ़ सकते हैं, आप स्वयं पढ़ सकते हैं। उम्मीदवार ने मान्यता प्राप्त जो है बोर्ड से दस क्लास पास कर रखी हो। आगे देखते हैं जो है तेरह जून 2022 तक इसके जो है वो आवेदन चलेंगे और इसकी ऑफिशियल वेबसाइट आपको ये दे रखी है। आप इसमें जाके आप टेंथ क्लास पास अगर हैं तो आप इसके अंदर आवेदन कर सकते हैं। वैसे तो अलग अलग पोस्ट के लिए इसमें आवेदन हो सक रहा, इसमें हो रहा है। टेंथ क्लास के लिए अलग है, ट्वेल्थ के लिए अलग है, पोस्ट के अकॉर्डिंग जो है इसमें आवेदन आप कर सकते हैं। इसके बाद इसके अंदर ग्रेजुएट लेवल पर वैकेंसी अलग हैं। अब ये जो है लड़के बार बार मांग मांग उठा रहे हैं कि दरोगा भर्ती के लिए जो सत्तावन निकलची भेजे गए जेल। अब आप समझ सकते हैं जब सत्तावन लोगों को जेल भेज दिया गया है और कितने ऐसे लोग होंगे जिन्होंने जो है ये दरोगा भर्ती ऑनलाइन पास करी होगी। तो इसके लिए जो है पुलिस समकक्ष जो है इसमें जो है सीधी भर्ती के लिए इसमें धांधली हो सकती है। तो आप समझ सकते हैं जो सीधी भर्ती होती है उसमें धांधली के चांस हंड्रेड परसेंट ज़्यादा रहते हैं। तो यही चीज़ है कि इसके अंतर्गत जो है उप निरीक्षकों की जो भर्ती हो रही थी दरोगा की, इसमें सबसे ज़्यादा निकलची पकड़े गए थे। और चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कोई इन्फॉर्मेशन कोई भर्ती आपके हाथ से निकल ना जाए, कोई सूचना आपके हाथ से छूट ना जाए। Please subscribe my YouTube channel Career Plus. Thank you very much.